Hey friends, welcome to my channel AB Rocks Teams तो guys मैं आप लोगों के लिए आगे हैं एक match cover करने जो की हेराजे का Copa Delray League का Barcelona vs SCV के बीच एक गंटे 37 मिनट के बाद तो बहुत dangerous match है पिछला match भी इन दोनों teams के बीच हुआ था जो की इसी league में खेला गया था तो बात करूँ इस match की final team आपको open मिलेगी lineups के बाद मेरे इस channel पर जिसका नाम है AB Rocks Dream 11 Teams पिछले हर match के अंदर ultra clean ship लग रही है मतलब देखो अगर मैं खुद अपना भी अगर profit कर रहा हूँ अपनी team के साथ तो मैं team आपको भी send करता हूँ कि आप भी जीट सकें और मतलब एवन एक भी contest नहीं हारा होगा इस match में तो कोई मतलब जो भी मेरे prime में है उनको पता होगा ये तो चलते हैं दोस्तों आगे और link description में है फटा फटा आकर जुडो तो बात करूँ इस match की तो बारसेलोना वार्सिज स.E.V तो इस match के अंदर एक चीज़ का दियान रखना दोनों टीम्स के बीच पहले भी match हो चुका है तो ज़्यादा कुछ इसमें रिस्की नहीं रहने वाला वालब देखो first time होता है तो रिस्की लगता है बड़ कौपा डलरे लीक में इन दोनों टीम्स के बीच पिछला match था तो बात करूँगा गोल कीपर की पिछले match के अंदर एक गोल कीपर जिसके नहां मैं यैसीन बना हुई इसने बहुत अच्छा चला था और यह पता भी था हमें क्योंकि SCV जो टीम थी उन्होंने clean sheet मारी थी बहुत पूरी proper clean जिस कारण बारसलोना को बहुत बड़ी हार जिलनी बढ़ती और यह प्लेयर सबसे बड़िया निकला था इनका गोल कीपिंग सेक्शन बहुत अच्छा है आगे से बात करूँगा इस defender की तो आसे लूँगा जे आलबा को जे आलबा ने पिछले match के अंदर without clean sheet 90 मिनट खेल क 47 पासिस कंप्रीट किये थे गोल तो नहीं हुए था इनकी टीम का बट 18 पॉइंट फिर भी देगा बिना गोल बिना एसिस्ट बिना किसी काम के आगे से बात करूँ नेक्स पेर की यहां से लूँगा ऑसकर मिंग्यूजा देखो मैं SEV पे इतना ब्रोसा नहीं कर रहा आज क पूरी टीम में अगर कुछ एक आदा प्लियर भी गलत करता है कुछ मलब नहीं चल पाता तो पूरी टीम को लॉस जिलना पड़ता है और आगे से बात करूँ नेक्स पेर की इसकर मैं जील्स कॉंडे तो इसने पिछले मैच के अंदर एक गोल किया था जिसमें की डिफेंड में इस लीग के अंदर मिट फिल्डिंग दे रखी है वो भी लेफ्ट एंड साइड और लेफ्ट एंड साइड मिट फिल्डर जादा कुछ नहीं करता तो फिर एक एसिस्ट तो करी सकता है बट मैं इसको नहीं लूँगा ड्यू टू क्रेडिड इशू और आगे से बात और डेंबल की तो डेंबल तो बहुत अच्छी फॉर्म में है क्योंकि एक लीग हुई थी पिछले अभी दो दिन पहले बार्सलोना का एक मैश था वो इस लीग में नहीं था नदर लीग क्योंकि आपको पता है बड़ी बड़ी लीग में ये टीम्स खेलती है तो यह जो प पिछले मैच में मैं इस चक्कर में फस गया था कि मैंने इस प्लेयर को बरोसा कर लिया था इसका नहीं सुसो तो इस कारण मुझे रैक्यूटिक को छोड़ना बढ़ा था और आप पॉइंट डिफरेंस देगी सकते हैं इसलिए आज मैं गलती नहीं कर रहा क्योंकि वो पारो बार ये गोल नहीं कर पाया मलब शॉटन टार्गेट में एड हो गया इसके पॉइंट गोल की बहुत कोशिश की दी मैसी ने बट हुआ ही नहीं और आगे से बात करूं नेक्स प्लेयर की इसका नाम है अन्टॉइन ग्रिजमन अन्टॉइन ग्रिजमन भी आसे आपको रिस्क लूँगा बड़ा क्योंकि क्रेडिट इशू है पर क्रेडिट इशू मेंटेन कर लिये मैंने आगे से बात करूं कैप्टन वाइस कैप्टन की कैप्टन नेका लियोनल मैसी और वाइस कैप्टन एक ग्रिजमन तो यही मेरी टीम गाईज मिलता हो गरी वीडियो में बाई